रूस को रुकने के लिए यूक्रेन को लड़ाकू जट चाहिए और जेलिंस्की की ये डिमांड पूरी करने वाले अब पुतीन के टागेट पर आ चुके हैं इसी में नए नाम फ्रांस का है फ्रांस को पुतीन की तरफ से खतरनाक वार्निंग मिली अब पूरे योरोप को साथ जून को हुई इस मीटिंग ने साबित कर दिया कि यूक्रेन रूस को आस्मानी टक कर देता रहेगा जेलिंस्की मैक्रो ऐसे मिले जैसे रूस से लड़ाई लड़ने के लिए अब फ्रांस पूरी तरह तयार है इस मुलाकात में जेलिंस्की के नजर हथियारों पर रही और मैक्रो की नजर पुतिन की फॉज पर इस मीटिंग ने साबित कर दिया कि यूक्रेन को अब F-16 के साथ-साथ फ्रांस का फाइटर मिराज 2-000 भी मिलेगा इसकी गैरंटी फ्रांस के राश्रबती इमैन्वाल मैक्रो ने दी है मिराज 2-000 यानि वो लड़ाको विमान जो राफैल से पहले फ्रांस का टॉप फाइटर जेट माना गया अब यही फाइटर यूक्रेन के पास आएगा और रूस के सुखोई विमानों से टक्कर लेगा इस वक्त यूक्रेन को जो फाइटर जट मिलना पक्का हो चुका है पहला है F-16 और दूसरा है मिराज 2-000 दोनों इन नैतों के जबरदस्ट फाइटर है और इसमें कोई शक नहीं कि रूस को टक्कर देने की गैरंटी माने जा रहे है मिराज 2-000 बैतरीन फाइटर है और मल्टी रोल होने के नाते ये ना सिर्फ रूस के फाइटर जट्स का सामना कर सकता है बलकि रूस के जमीनी टार्गिट पर हमला भी कर सकता है जेलेंस की इन विमानों को स्पेशल मिशन एरक्राफ्ट के तोर पर इस्तेमाल करना चाहेंगे फ्रांस जानता है कि वो योकरेन की मदद करके रूस को नाराज कर रहा है लेकिन माक्रो ने ये खत्रा उठा लिया है पर लेदे उसी लूँटन और उसी इंतंसेमां के नेसेसर ये उक्रेन को मिल रहे हैं फाइट जट वाले तोफं को देखकर पो तेन बहुत गुसा है और वो बार बार बता रहे हैं कि नाट और रेड लाइन को क्रॉस ना करे क्योंकि अगर लक्षमन रेखा को पार किया गया तो रूस ऐसी सजा देगा जिसके थमाके की गूंज लंडन और वशिंग्टन डीसी तक सुनाई देगी फिलहाल्ड रूस की नई वानिंग फ्रांस के लिए आई है और ये साफसाफ मेराज़ टू थाउजन जेट कोले करें मिराज एक देल्टा विंग वाला फाइटर जेट है जो वरजन यो को मिलने जारा है वही वरजन वाला मिराज भारत के पास भी है मिराज फाइटर कौन से हत्यार फायर करेगा इस बारे में जेलन्सकी को बताया क्या है इसमें ये हैमर बम भी है जो इस स्पेशल किट की वज़े से 70 किलोमेटर दूर जाकर दुश्पन पर फटता है जेलन्सकी बार बार पूछते रहे हैं कि पोतिन के हवाई हमलों से योकरेन को कौन बचाएगा पोतिन के मिसाइल अटक का जवाब कौन देगा पोतिन की फौज को उनके घर में घुसकर कौन मारेगा इसी लिए जेलन्सकी को ये भी चाहिए योरो फाइटर जेलन्सकी ने इसकी भी डिमांड की है मिराज 2000 हाउजर और ये वाला जहाज तो जेलन्सकी को ज़रूर चाहिए F-60 ये बात साफ है कि उकरेन को बचाने से जादा जेलन्सकी रूस पर हमले के लिए बेकरार है और अब इसमें फ्रांस भी उनकी मदद को आके आके है अब्सक्सी आप कर दोचाने के लिए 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 बाता है वाला जाज बाता है अब्सकी बाता है वाला बाता है मिराज और F-16 जैसे फाइटर जेट मिल जाएं तो जेलन्सकी डॉन बास में रूस के ठिकानों तक ही नहीं बलकि मॉस्कों में पुतिन के हेड़कॉाटर यानि क्रेमलिन तक हमला करेंगे ये ताकत हासिल करने के लिए जेलन्सकी ने बहुत पापड़ बेले है जेलन्सकी कमेशन फाइटर जेट शुरू हो गया है जिसे यूरोप और अमेरिका में जेलन्सकी की फाइटर जेट डिप्लोमेसी कहा जा रहा है जेलन्सकी ने मिराज और F-16 फाइटर जेट को लेकर पाँच फाइदे बताए हैं इसमें योक्रेन की जरूरत से लेकर अमेरिका को लालच और ऐसे वादे भी हैं जिन पर यथीन करना वाइडन के लिए दो दारी चाको पकड़ने जैसा है पहली बज़र योक्रेन अगर F-16 से लड़ेगा तो वो रूस के सभी हमलों को रोकने में काम्याब रहेगा यानि उसका स्क्राइक रेटर 100% हो जाएगा ये उक्रेन का दावा है कि अभी तक वो रूस की तरब से हो रहे 75% हवाई हमलों को रोकने में काम्याब हो रहा है लेकिन मिराज और F-16 मिलने से बाकी 25% की भरपाई भी हो जाएगे क्योंकि तब ये जहाज नैटो से मिले एर डिफेंस के साथ मिलकर एक नेटवर्क बना कर काम करेगा F-16 चुनने की दूसरी वज़ डॉक्ट फाइट में ये जहाज रूस के विमानों पर भारी पड़ सकता है ऐसा जैलेंस की कदावा है जब कि सच ये है कि रूस के सुपोई 35 जैसे फाइटर जेट दुनिया के बैतरीन डॉक्ट फाइटर माने जाते है यानि ये ऐसी कलाबाजियां खाते हैं कि इसके मुकाबले में दुश्पन का कोई फाइटर ज्यादा वक्त तक नहीं टिपपा था लेकिन जैलेंस की का कहना है कि F-16 मिलेंगे तो रूस के लड़ाको विमानों को गिराना आसान हो जाएगा हलाकि अब तक नैटो कोई ये समझ में नहीं आ रहा है कि रूस से कैसे निप्टा जाए जैलेंस की भी परिशान है कि अगला हमला रूस कैसे करेगा और वो उसे कैसे रोख पाएंगे अगर वो अमेरिका और उसके नैटो वाले साथियों से हत्यार नहीं बालेगे तो योक्रेन का पूरी तरह से ढह जाना बस कुछ दिनों की बात रह जाएगे उनके सामने रूस के फाइटर जेट है जो आए दिन योक्रेन पर बम बरसा रहे है जैलेंस की इसी खत्रे को खत्म करना चाहते हैं इसमें चाहे पूतिन के फाइटर जेट हो या फिर पूतिन के अटैक हेलिकॉप्टर रूस की एर पावर 2400 घंटे योक्रेन पर खत्रे की तरह मंड़ा रही है यही ताकत है जिसे दिखा कर पुतिन बार बार कह रहे हैं कि योक्रेन को हथियार डालने पड़ेंगे क्योंकि इस से कम में वो मानने वाले नहीं है दिली से जमू कश्मीर तक हलचल बढ़ गई है हाई प्रोफाइल बैठकों के बाद सुरक्षा बलब अक्शन मोर में है चीफ आफ डिफेंस स्टाफ जर्नल अनल चोहान भी जमू पहुंच गए है अब घाटी में सुरक्षा बलों को एक जबर्दस कामिया भी हाथ लगी है इसी बात से अब पाकिस्तान की सेना बहुत ज़्यादा घबराई हुई है आतंक के मुकम्मल इलाज के लिए जम्मू पहुंचे सीडियस ग्रेव मंत्राले ने रियासी हमले की जाच एनाईये को सौपी हंदवाडा से सुरक्षा बलों ने आतंकी को किया गिरफ्ता मोदी सरकार कश्मीर के साथ जम्मू में भी जीरो टेरर प्लान का मूड बना चुकी है ग्रेव मंत्राले एक्षन में आ चुका है सेना अलार्ट मोड पर है सीडियस अनिल चौहान ने जम्मू का दौरा किया है सीडियस अनिल चौहान का ये दौरा ऐसे वक्त में रहा जब ग्रेव मंत्रे अमित शाह ने रविवार को अमरनाथ यात्रा के लिए सुरक्षा इस्थिती और तयारियों पर हाई लेवल मीटिंग की थी और उसके अगले ही दिन सीडियस अनिल चौहान जम्मू पहुंच गया घाटी में सुरक्षा बलो ने चप्पे चप्पे पर नजर और पैनी कर दी है हर तरफ तलाशी अभियान चल रहा है ऐसे ही एक इनपुट पर सुरक्षा बलो ने हंदवाडा में हिजबल मुजाहिद दीन के आतंकी को गिरफतार किया जाकिर हमिद मीर नाम के इस आतंकी को पाकिस्तान में बैठे उसके आखाउं से सौफ टार्गेट करने का हुप दिया गया था सौफ टार्गेट यानि आसानी से किये जाने वाले हमले जिसमें ज्यादा से ज्यादा निर्दोष्ट लोगों को निशाना बनाया जा सकता पकड़ा गया जाकिर हामिद मीर पाकिस्तान में बैठे अपने आखा जहूर एहमत मीर के संपर्ट में था और उसी के आदेश पर आतंकी वारदात को अंजाम देने की फिराक में था अपरेशन में हमने जब बंदे को इडेंटिफाई हो गया कि बंदा कुन है उससे वेपन्स भी सीज़ यह वेपन्स उसके एक चाइनीज पिस्टल एक घरनेट और एमटी यही तो मैग्जीज पिस्टल के है तो इसमें हमने एफायर 124 2024 हैंवारा पुली स्टेशन में लगा द कि बस पर आतंकियों ने गोलियां बरसाई इस हमले में नौ यात्रियों की मौत और 41 लोग घायल हो गए इस हमले के लगभग 48 गंटे बाद 10 जून की शाम को जिला कठुआ में पोलियों की आवाज गूजी जो 11 जून की दो पहर दो आतंकियों के मारे जाने और एक सियात्य के जवान के शहादत के साथ बंद हुए इसके तुरंद बाद डोडा में भी आतंकियों ने सुरक्षा बलों पर दो अलग-अलग हमले किये जिसमें आठ सुरक्षा कर्मी कायल हुए साफ है तीसरी बार भी नरेंद्र मोदी के सत्ता में आते ही आतंकियों के आका बौखला चुके हैं इसलिए आतंकियों की एक नहीं चलने वाले क्योंकि मोदी सरकार सत्ता समाल चुकी है और इस सरकार को एक्षन लेने आता है आतंकियों कितने बौखला चुके हैं इसका ताजा उदारण है आएस आएस समर्थित पत्रिकाव वाइस ओफ खुरासान का एक ताजा आर्टिकल जिससे साफ होता है वाइस ओफ खुरासान के आर्टिकल में छपा है वाइस ओफ खुरासान मेगजीन के जरिये पीएम मोधी के खिलाफ जहर उगला गया है उनको बताया गया है कि इसलाम के खिलाफ भारत में वह एक हिंदुवादी राश्टित स्थापना करने की कोशिश कर रहे हैं जिसका पूरा असर है मुस्लिमों के हितकार नुकसान होना यही नहीं गजनवी और कासिम जैसे लोगों की तारीफ की गई है इस मैगजीन में कुल मिलाकर बीजेपी और पीएम मोधी को निशाने पर लिया गया है इस जहरीली मैगजीन में रिपोर्ट्स के मुदाबिक पत्रिका वाइस ओफ खुरासान ने अपने कवर पेज पर दी गई हेडलाइन में लिखा ये बहुदेव वादी भारती अराजा महमूद घजनवी का फिर से सामना करने के लिए तयार हो जाओ भारत के मुश्रीकों को कारों से मारों चाक्मों स उनके पेट चीरों, इनके मंदिरों, घरों, कारों, संपत्तियों और पस्लों में आख लगाओ, भीड भारवाली जगों को निशाना बनाओ मुस्लिमों को भड़काने के लिए इस लेख में कहा गया है कि घैर मुस्लिम उनकी जमीनों पर कपजा और महिलाओं का अपमान करते हुए शरिया कानूनों का मजा कुड़ा रहे हैं आज के अधित्तर मुस्लिमों को इस दुनिया से मुहंबत हो गई है इसलिए वो जिहाद की रा में मरने की हिम्मत नहीं जुड़ा पाते जनवरी 2024 में हुए राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ तमाम फिल्मी, राजनैतिक, खेल और व्यापार जगत के हस्तियों के शामिल होने पर भी आईस आईस समर्थित इस पत्रिका में नाराजगी जताई गई है लेक में राम मंदिर बाबरी केस में आए फैसले को भी घलत ठहराने की कोशिश की गई है यही नहीं ओवैसी के खिलाफ चुनाव लड़ चुकी बीजेपी महिला प्रत्याशी के खिलाफ भी इस पत्रिका ने जहर उगला है ताकि लोग और ज्यादा से ज्यादा उसके खिलाफ भड़क जाएं कट्टर पंथी सोच रखने वालों की बॉखला हट वाइस ऑफ खुरासां में शपे लेक से पता चलती है मैकजीन में हर वो कोशिश की गई है कि मुसल्मानों को गैर मुसलिमों के प्रती उकसाया जाए हिंदूों की हथ्याप वं ब्लास्ट और दूसरे तरीकों से भी करने को कहा गया है यही नहीं कटर पंथियों में अपने इस लेक में बदला लेने की नियत से किये जाने वाले हमले को नेक कामवाली कोशिश तक करार दिया है इस तरह के लेख भारत के आंतरिक सुरक्षा के लिए गंभीर खत्रा है